बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी प्रश्नावली एक दशमलव एक, प्रश्न संख्या एक व दो, कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन तंत्र भाग एक व कक्षा आठ में गणित विषय में परिमेय संख्याएँ अध्याय से प्रश्नावली एक दशमलव एक के प्रश्न छः से ग्यारह।
देखिए, पहला सवाल है रिक्त स्थानों को भरिए। आपके पास में कुछ मान दिए गए हैं, इनमें से कुछ मान भारतीय संख्यांकन पद्धति से संबंधित है और कुछ मान अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति पद्धति से। तो हम इन दोनों की तुलना करेंगे और देखेंगे कि इनमें कितने कितने मान से गुणा है ये, ठीक है। जैसे यहाँ है पहला सवाल एक लाख, एक लाख में कितने दस हज़ार हैं। तो याद कीजिए जो लाख शब्द है, करोड़ है, ये दोनों लाख करोड़ ये दोनों कौन से संख्यांकन पद्धति में आते हैं? भारतीय संख्यांकन पद्धति में। जबकि मिलियन बिलियन ये शब्द हमारे किसमें आते हैं? अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में। तो ऐसे में एक तरीका तो ये हो सकता है कि हम दोनों सारणियों को साथ बना लें और इनकी तुलना करते हुए सवालों को हल करें, ठीक है। और एक तरीका और हो सकता है जिसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या कर सकते हैं हम, हम कर सकते हैं एक लाख में ये पूछ रहा है कितने दस हज़ार हैं, तो मैंने इसकी सुविधा के लिए एक सारणी पहले से बना ली। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पे संख्यांकन पद्धति ये भारतीय लिखी हुई है और नीचे इसके अंतर्राष्ट्रीय लिखी हुई है। एक बार से हल्का से इसका रिवाइज और कर लेते हैं। इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़ और अरब, अरब तक लिखा है हमने, ठीक है। और इसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, याद कीजिएगा हमने पूर्व में चर्चा की थी कि दस हजार तक दोनों स्थानीय मान समान होते हैं। इसके बाद बदलाव आना शुरू हो जाता है इनके नामों में। लाख की जगह यहाँ सौ हजार और मिलियन सौ, दस मिलियन, सौ मिलियन और बिलियन, ध्यान है ना आप लोगों को। परंतु इनमें जो बात कॉमन थी वो कॉमन बात क्या थी कि प्रत्येक स्थानीय मान अपने पूर्व के स्थानीय मान से दस गुना होता है। अर्थात अगर हम दहाई की बात करें तो दहाई इकाई से क्या होता है, दस गुना ज़्यादा होता है, होता है ना। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं दस लाख की तो ये अपने लाख से क्या होता है, दस गुना ज़्यादा होता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं बाईं तरफ तो दस दस गुना ज़्यादा होते जाते हैं, चर्चा कर चुके हैं ना। ऐसे ही अगर हम यहाँ बात करें तो मिलियन सौ हज़ार से क्या होता है, दस गुना ज़्यादा होता है। तो ये बात को हम आधार बनाएंगे और सवालों को हल करते जाएंगे, सिंपल है ना। तो देखते हैं सवालों को वापस से। पहला सवाल है एक लाख में कितने दस हज़ार हैं, तो हम सारणी की मदद लेते हैं, ठीक है। तो एक लाख में यहाँ पर हमारा एक लाख है, पहले हम वापस से इसको हल्का सा क्लीन कर देते हैं।
सवाल है हमारा एक लाख में कितने दस हज़ार है, तो सबसे पहले हम लाख ढूंढेंगे और लाख हमारा होता है भारतीय संख्यांकन पद्धति में। ये रहा लाख और पूछ रहा है कितने दस हज़ार, तो दस हज़ार कहाँ लिखा है? ये रहा, पास पास ही है ना दोनों, और हमें पता है बिल्कुल पास वाला यानी कि ठीक आगे वाला पूर्व से कितना गुना होता है, दस गुना ज़्यादा होता है। तो आप यहाँ तो स्पष्ट समझ में आ रहा है कि एक लाख में कितने दस दस हज़ार होते हैं, दस हज़ार होते हैं, दस होते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या भर देंगे, दस। आ रहा है समझ में? अब चूंकि मैंने पूर्व में चर्चा की थी, हम इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, तो वो तरीका क्या है वो भी देख लीजिए। एक लाख जब आपसे पूछा गया तो सबसे पहले आप एक लाख लिखिए, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार और ये हो गया एक लाख। ठीक है, और एक अब बदलना किसमें इसको, दस हजार में, तो हम वापस से लिखेंगे इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार और दस हजार। ठीक है, अब हम इनकी तुलना करते हैं। यहाँ पर भी सही मायने में देखा जाए तो तुलना ही हो रही है। तो यहाँ देखें आप एक दो तीन चार पाँच, पाँच शून्य हैं, जबकि यहाँ पे एक दो तीन चार, चार शून्य, तो इनमें कितना क्या कम रह गया, एक शून्य कम रह गया। अब हम केवल एक शून्य तो यहाँ नहीं लिख सकते ना कि जीरो दस हज़ार है, वो तो बिल्कुल बात का मतलब ही पलट जाएगा। तो ऐसे में हम इस जीरो को अकेला ना लिख करके क्या साथ में लिख देंगे, एक और लिख देंगे, अर्थात दस गुणा है। आ रही है ना बात समझ में? तो आप उसको सारणी की मदद से भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं, जो आपको कंफर्टेबल लगे। ठीक है, हम दोनों तरीके से करेंगे। अब बात करते हैं एक मिलियन की। तो एक मिलियन में कितने सौ हज़ार हैं, एक बार सारणी से देख लेते हैं। तो मिलियन, मिलियन हम जानते हैं कहाँ पर होता है, अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में, अर्थात हमें नीचे मिलने वाला है। और अब हम ढूंढते हैं, ये तो रहा हमारा मिलियन, अब हमें बदलना किसमें है इसको, सौ हज़ार में, तो सौ हज़ार को ढूंढ लिया, वो ये रहा बिल्कुल ठीक पीछे। और यहाँ तो हमें उत्तर पता ही है कि ये इससे ठीक बढ़ता हुआ है, तो ये कितना होगा, इसमें पीछे जाने के लिए हम दस से गुणा कर देते हैं, तो हम कितने हज़ार हो जाएंगे, ये ये दस सौ हज़ार कितने हो जाएंगे, दस। और अब वापस से वही चर्चा करते हैं, मिलियन लिखना शुरू करते हैं, इकाई, ढाई, सैकड़ा, ध्यान है ना, तीन स्थानीय मान तक, फिर कॉमा लगता है यहाँ पे तीन दिन के बाद, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार और अब सौ हजार, और ये क्या बन जाएगा, एक मिलियन। अब उसको सौ हजार को लिखते हैं, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार और ये बन गया सौ हजार। ठीक है, अब आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रही हूँ। शून्यों को देखेंगे और समझ में आ जाएगा कि एक शून्य कम है, अर्थात दस से गुणा करेंगे और हमारा दस उत्तर आ जाएगा। ठीक है, चलते हैं अगले सवाल पर जो कि है एक करोड़ में। तो एक करोड़ के लिए और दस लाख दोनों के दोनों कौन से संख्यांकन पद्धति में है, भारतीय संख्यांकन पद्धति में। तो मदद लेते हैं सारणी की। एक लाख में कितने, वापस देखते हैं, एक लाख में कितने, सॉरी एक करोड़ में कितने दस लाख हैं। ठीक है ना, एक करोड़ में दस लाख की बात हो रही है। तो हम इसके लिए देखते हैं एक करोड़, एक करोड़ ये रहा, और कितने दस लाख पूछ रहा है, ठीक पीछे वाला, और यहाँ भी उत्तर हमारा क्या होने वाला है? दस, ठीक है ना। तो हम, हम क्या भरने वाले हैं? दस, क्योंकि दस गुना है। हमें पता है करोड़ बड़ा है और दस लाख से कितना गुना ज़्यादा है? दस गुना ज़्यादा है, ठीक है ना। तो दस लिख देंगे आगे, तो हम लिखते हैं यहाँ पर पे दस, ठीक है। अब बात करते हैं एक करोड़ में कितने मिलियन हैं। यहाँ पर पे मिलियन पूछ रहा है, थोड़ा सा इसको हल्का करते हैं, बहुत ज़्यादा उभर गया। तो एक करोड़ में कितने मिलियन हैं? अब आप समझ पा रहे हैं कि ये जो करोड़ है ये तो हमारा भारतीय संख्यांकन पद्धति में है और मिलियन हमारा अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में, अर्थात दोनों की हम यहाँ पर पे तुलना करवा रहे हैं। तो देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या करना होगा। ये तो रहा हमारा करोड़, ठीक है, इसको भी साफ करते हैं, बहुत हो रहा है। ये तो रहा हमारा करोड़ और पूछ किस में रहा है? मिलियन में। तो मिलियन हमें कहाँ मिलेगा? नीचे मिलेगा। ये रहा मिलियन। तो अगर हम इसको सीधा ऊपर खिसका दें तो ये मिलियन वास्तव में किसके बराबर है? दस लाख के बराबर है ना। मिलियन और दस लाख एक ही श्रेणी में आ रहे हैं ना। तो यहाँ पर पे ये इससे ठीक पहले फिर वही उत्तर क्या आने वाला हमारा? दस, ठीक है ना। तो दस भर देंगे। और अगर हम चाहें तो इसको वापस उसी तरीके से लिख के देख लेते हैं। इकाई, ढाई, सैकड़ा और हजार, दस हजार, फिर कॉमा, लाख, दस लाख, कॉमा और एक करोड़। ऐसे ही लिखा जाता है ना, पहले कॉमा तीन के बाद फिर दो दो के बाद, ठीक है। अब बात करते हैं हम मिलियन की। तो इसमें आपको ध्यान होगा तीन तीन के बाद कॉमा लगेगा। इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार और सौ हजार, और फिर क्या आएगा? एक मिलियन आएगा ना। अब गिन लेते हैं इनको, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, फिर वही एक शून्य और वही हमारा उत्तर दस में आ रहा है। समझ में आ रहा है ना, दोनों तरीके से हम बात कर रहे हैं। अब हमारा अंतिम सवाल है जो इस प्रकार का है, जो कि एक मिलियन में कितने लाख हैं। तो फिर से सारणी पे चलते हैं और सारणी में हमें समझ में आ रहा है यहीं से कि मिलियन तो कहाँ का है, अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति का है, जबकि लाख जो है हमारा भारतीय संख्यांकन पद्धति का, अर्थात हमें इसको ऊपर की तरफ ले जाना होगा तुलना करने के लिए, ठीक है ना। तो देखते हैं, ये रहा एक मिलियन और हमारी बात किसकी हो रही है, वापस से देखें, मिलियन और लाख की। तो ये रहा मिलियन और ये रहा लाख, अर्थात अगर यूं खिसकाएं और या यूं खिसकाएं तो कितने का अंतर आ रहा है, ठीक एक कदम पीछे, कैसे भी समझ लें आप, और ठीक एक कदम पीछे अर्थात दस से गुणा होगा, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर पे क्या भर देंगे, हम भर देंगे यहाँ पर पे भी दस। कोई चांस की बात है, सभी सवालों में रिक्त स्थानों में हमने दस दस को ही भरा है। तो खैर ये तो कोई इंसिडेंस है, कोई चांस की बात है। अब हम पर हम इसकी बेसिक नॉलेज, जो हमारा जो मूल तथ्य है जिसकी वजह से ये दस का अंतर आ रहा है, वो समझ में आ रहा है ना आपको। ऐसा ना हो सवाल बदल जाए और आप दस लिखें और सवाल गलत हो जाए, ठीक है ना। तो समझ लीजिएगा इस बात को अच्छे से। एक बार हम इसको वापस से वैसे चर्चा कर लेते हैं मिलियन और लाख की। तो एक मिलियन लिखते हैं, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार और सौ हजार, याद है ना? और यहाँ पे आया एक मिलियन, ठीक है। और हम अब लिखने वाले हैं लाख। ये तो हमारा है अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति, ठीक है। इकाई, ढाई, सैकड़ा और हजार, दस हजार और ये आ गया लाख। शून्य गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और यहाँ एक दो तीन चार और पाँच, वही एक शून्य का अंतर है, अर्थात दस हमारा उत्तर बिल्कुल सही है। आ रहा है समझ में ना? तो चलते हैं अब हम अगले सवाल, जो कि सवाल नंबर दो पर। सवाल नंबर दो, सही स्थानों पर अल्प विराम लगाते हुए संख्यांकों को लिखिए। ये तो हमारे लिए पहले हमने उनको क्या करा था, पहले हमने तुलना करी थी और अब हमें इनको संख्यांकों को लिखना है, मतलब अंक आने चाहिए। यहाँ आपको हिंदी में शब्द दिख रहे होंगे, ठीक है ना। तो तो और भी सरल है, हम आसानी से कर सकते हैं। देखिए पहला सवाल है तिहत्तर लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ सात, तो इसको थोड़ा सा हम अलग कर लेते हैं, तिहत्तर लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ सात। तो इसके लिए बच्चों करना क्या है, सिंपल है, हम समझ पा रहे हैं ये भारतीय संख्यांकन पद्धति है और भारतीय संख्यांकन पद्धति में हमें क्या करना होता है, हमें पता है पहला कॉमा तीन स्थानीय मान के बाद होता है, फिर दो दो के अंतराल से लगता है। याद है ना, इकाई का समूह, हजार का समूह, लाख का समूह, सब चर्चा कर चुके हैं ना पूर्व में, बस वही करना है। तो चूंकि हम यहाँ लाख तक पहुँच रहे हैं और लाख भी कौन सा है, तिहत्तर लाख, अर्थात दोनों लाख, यानी कि लाख का और दस लाख दोनों काम में आने वाले, तो वहाँ तक हम क्या करेंगे, कॉमा लगा के और रिक्त स्थान बना देते हैं। देखिए कैसे करते हैं, ये रहा इकाई, ढाई, सैकड़ा, फिर लगाया कॉमा, हजार, दस हजार, लगाया कॉमा, लाख और दस लाख। केवल हमें यहीं तक की आवश्यकता है। अब क्या करना है, सिंपल संख्याओं को भरना है इनमें, ठीक है। देखते हैं तिहत्तर लाख, सबसे पहले यहीं समझ में आ रहा है, तो ये रखा हमने तिहत्तर लाख। शुरुआत यहाँ से हो रही है, देखो हमने कॉमा लगाना शुरू किया दाएं हाथ से और भरना शुरू कर रहे हैं हम बाएं हाथ से, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अब पचहत्तर हजार, तो तिहत्तर लाख के बाद कौन आता है, पचहत्तर हजार। ये ये हजार का समूह है और ये लास्ट वाला हमें पता है इकाई का समूह, जिसमें सारे अक्षर सारे अंक साथ में आने वाले हैं। हो गया ना ये तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात, इजी सिंपल। अब चलते हैं दूसरे सवाल की ओर, जो कि है बी, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। तो सिंपल बेटा, सबसे पहला काम करना क्या है, सबसे पहले आप सबसे पहला जो बड़ा स्थानीय मान वाला शब्द है उस पर ध्यान दें और उसके बाद रिक्त स्थान कॉमा, रिक्त स्थान कॉमा, ठीक है ना, फिर हम उन संख्याओं को भरेंगे। तो यहाँ बात हो रही है करोड़ की, तो लगाते हैं रिक्त स्थान और साथ साथ में कॉमा, इकाई ढाई सैकड़ा कॉमा, लाख दस लाख कॉमा। मेरा कॉमा थोड़ा सा फैल रहा है पर आप समझदारी से लगाइएगा।
वापस बात करते हैं इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, अब छोटा लगाते हैं करोड़, अब आएगा करोड़, ठीक है ना। और करोड़ भी कहाँ है, नौ करोड़। ध्यान दीजिएगा बच्चों, एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो दो दो होते हैं ना स्थानीय मान, वापस सुनिएगा ध्यान से, ये जो दो दो स्थानीय मान होते हैं, इसमें जो पहला स्थान हम जिसको हम करोड़ बोलते हैं, वास्तव में ये एक करोड़ से लेकर के, या यहाँ पे तो खैर ये हज़ार की बात हो रही है, तो हज़ारवां स्थान है ना, तो हज़ारवां स्थान एक हज़ार से लेकर नौ हज़ार तक जब भी बोला जाएगा तो हम कहाँ तक भरेंगे, यहाँ पर। जैसे ही दस हो जाएंगे यानी कि दो अंकों की संख्या हो जाएगी और निन्यानवे तक, आप सब परिचित है ना दो अंकों की संख्या क्या होती है, दस से लेकर निन्यानवे तक, तब हम हमेशा दूसरे स्थानीय मान पर पहुंच जाएंगे। जैसे कि यहाँ नौ करोड़ हो रहा है तो नौ करोड़ के लिए तो पहला स्थानीय मान काफ़ी है, लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ लिखा होता उन्नीस करोड़ तो हम एक बिंदु एक रिक्त स्थान और बनाते हैं। समझ में आ रही है ना बात, क्योंकि दो स्थानीय मान चाहिए होंगे। तो ये हुआ नौ करोड़, करोड़ के स्थान पे लिख दिया, ठीक है। आगे बात हो रही पाँच लाख की, तो हमारे पास यहाँ पर दो रिक्त स्थान है और जी आप हल्का सा देखें, ये करोड़ वाला समूह है, ये लाख वाला समूह है, ये हज़ार वाला और ये इकाई वाला, ठीक है। इसको थोड़ा और डिटेल से समझते हैं। पाँच लाख, अब हमारे पास लाख के तो दो स्थान है, पाँच यहाँ भरा जाएगा या यहाँ भरा जाएगा? अगर यहाँ भर देते हो तो ये कौन सा स्थानीय मान है, दस लाख, अर्थात जैसे ही हमने पाँच लिख दिया ये क्या बन जाएगा, पचास, और पचास तो नहीं है ना, ये तो पाँच लाख है जो कि नौ से छोटा है, तो नौ तक तो हम यहाँ भरने वाले, तो पाँच लाख कहाँ आएगा, यहाँ आएगा। आ रही है ना बात समझ में। अब बात करते हैं इकतालीस, अर्थात हज़ार का तो नाम ही नहीं आया है, तो ये दोनों स्थान क्या रहने वाले हैं, अभी फिलहाल रिक्त रहने वाले। अब बात करते हैं इकतालीस की, तो इकतालीस क्या होता है, चार और एक, जो कि कहाँ रखा जाएगा, दहाई के स्थान पर और इकाई के स्थान पर। समझ में आ रहा है ना। अब बात आती है इन रिक्त स्थानों पे क्या करना है, शून्य भरना है। हम जानते हैं ना इस सबको, क्योंकि ये खाली नहीं छूटेंगे, इनमें कुछ ना कुछ भरा जाएगा और कुछ कौन भरा जाएगा, जीरो। तो ये वापस इनको पढ़ के देख लेते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख और करोड़ बन गया ये नौ करोड़ पाँच लाख और इकतालीस, जो शून्य है उनको पढ़ा नहीं जाता है, ठीक है ना। अब चलते हैं हम अगले सवाल नंबर सी पर, जो कि है सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ दो। तो हम सिंपल सबसे पहला बायां हाथ की तरफ सबसे बड़े स्थानीय मान को दिखने वाले हैं, जो कि है सात करोड़, यानी कि पहला करोड़ वाला स्थानीय मान लेंगे, ठीक है। तो लगाते हैं कॉमा और एक स्थान, इकाई ढाई सैकड़ा, और ये लगा कॉमा, हजार दस हजार कॉमा, लाख दस लाख कॉमा, और ये आ गया करोड़, केवल एक स्थानीय मान, ठीक है ना, आगे की आवश्यकता ही नहीं है। तो यहाँ पे क्या भरेंगे, सात करोड़, उसके बाद क्या है बावन लाख, तो लाख के समूह में इकट्ठे में हम क्या भरने वाले हैं, बावन। दो अंकों की बात हो रही है बावन, और दो स्थानीय मान होते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल फिट बैठ जाएंगे उसमें। अब बात करते हैं इक्कीस हज़ार, तो इक्कीस हज़ार कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, और लास्ट में बचा है तीन सौ दो, तो वो तो आपको पता है इकट्ठा भरा जाएगा, ये आया तीन, और ये बनाया तीन सौ दो। ऐसा ही लिखा जाता है ना, ऐसे ही लिखा जाता है ना तीन सौ दो। ठीक है, इसके बारे में हम चर्चा नहीं करेंगे। अगला लेते हैं लास्ट एक बिंदु है जो कि है डी, अट्ठावन मिलियन। अब हमारी अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति आ गई है, चार सौ तेईस हजार दो सौ दो। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, रिक्त स्थानों के बीच में कॉमा कितने कितने स्थान के बाद लगेंगे, तीन तीन स्थानीय मान के बाद। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। तो लगाते हैं स्थान, इकाई, ढाई, सैकड़ा, कॉमा, हजार, दस हजार, अब सौ हजार, याद आया ना, तीन होने चाहिए, ये लगाया। और अब सौ हजार के बाद क्या आएगा, मिलियन। और मिलियन भी हमें यहाँ कितने मिलियन चाहिए, अट्ठावन मिलियन, अर्थात दो अंकों का, तो दो स्थानीय मान लेंगे, ठीक है ना। और अगर इसने बोला होता एक सौ अट्ठावन या दो सौ अट्ठावन, तो हम एक स्थान और ले लेते, क्योंकि यहाँ पर पे तो हमें पता है तीन दिन का समूह होता है ना, ठीक है ना। तो यहाँ पर पे चूंकि दो अंकों की बात हो रही है अट्ठावन, तो दो स्थान काफ़ी है। अब भरना शुरू करते हैं। तो ये भरा अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस, यहाँ बीच में जो हज़ार का है ना ये स्थानीय मान, ध्यान दें हज़ार का, तो हज़ारवें स्थानीय मान में पूरा चार सौ तेईस आएगा, ये भर दिया चार सौ तेईस, ठीक है। अब बात करते हैं अंतिम की, दो सौ दो, तो ये लास्ट उस तीनों रिक्त स्थान में भरा जाएगा, ठीक है ना, दो सौ दो। लास्ट है तेईस लाख तीस हजार दस, तो यहाँ पर पे लाख शब्द आ रहा है और वो भी तेईस लाख, अर्थात दोनों स्थान आएंगे। तो पहले रिक्त स्थान बना देते हैं। इनको ऐसा कर सकते हैं आप, ऐसा भी कर सकते हैं कि यहाँ पर कॉमा लगा दें। मैं सिर्फ आपको बता दूं कि जब हम हिंदी भाषा में लिखा जाता है तब कॉमा नहीं लगाते हैं, ठीक है, लेकिन हम अपनी सुविधा के लिए लगा रहे हैं। तो ये लाख का कॉलम हो गया, ये हज़ार का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर पे आप इकाई, ढाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, कॉमा, लाख और दस लाख। सबसे पहले भरेंगे तेईस लाख, बिल्कुल भर दिया। फिर पढ़ रहे हैं हम तीस हज़ार, तो ये अगले से ठीक नीचे में आएगा तीस हज़ार, और लास्ट में क्या बचा है दस, और दस के लिए कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, और ये एक रिक्त स्थान रह गया, यहाँ क्या भरा जाएगा, ज़ीरो, ठीक है। तो ये बन गया तेईस लाख तीस हज़ार और दस। उम्मीद है आपको सवाल नंबर पहला और दूसरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं सवाल नंबर तीन और चार के साथ अगले वीडियो में, जुड़े रहिए, धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन तंत्र, भाग एक।
बच्चों, हम शुरू करने जा रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय दो, प्राणियों में पोषण। बच्चों, इस पाठ में सबसे पहले हम समझेंगे मानव में पाचन तंत्र के बारे में कि किस तरह से मनुष्य में भोजन का अंतर्ग्रहण होता है और उस भोजन को शरीर में पचाया जाता है और किस तरह से हमें उससे ऊर्जा प्राप्त होती है। इसी के साथ साथ बच्चों, हम मनुष्य के आहार नाल की संरचना को भी यहाँ पर समझेंगे। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। बच्चों, आप सभी जानते हैं कि पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। किस प्रकार बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा। जबकि जो मनुष्य है या फिर अन्य जंतु हैं, ये अपने भोजन के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इन पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं। बच्चों, सभी सजीवों को अपने शरीर की वृद्धि करने के लिए या फिर अपने शरीर को स्वस्थ और गतिशील बनाए रखने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर क्या होता है बच्चों, सभी सजीव भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं और उसके बाद में उसका पाचन करते हैं, जिससे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। अब किस तरह से इस भोजन का पाचन होता है, चलिए उसको समझते हैं। तो बच्चों, आप सभी जानते हैं कि हमारे भोजन में विभिन्न घटक जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण आदि उपस्थित होते हैं। और बच्चों, अनेक जीव जंतु जो होते हैं वो इन घटकों का इन जटिल पदार्थों के रूप में उपयोग नहीं कर पाते हैं। यानी कि क्या करना पड़ता है, इन जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में बदलना यहाँ पर आवश्यक होता है। और यही प्रक्रिया क्या कहलाती है बच्चों, पाचन कहलाती है। क्या होगा यहाँ पर, जो जटिल पदार्थ हैं इन्हें सरल पदार्थों में तोड़ दिया जाता है, जिससे क्या होता है, जो जीव जंतु है वो इन सरल पदार्थों को आसानी से अवशोषित कर पाते हैं। तो क्या होता है बच्चों यहाँ पर कि जो जटिल खाद्य पदार्थ हैं उन्हें सरल खाद्य पदार्थों में परिवर्तित कर दिया जाता है या तोड़ दिया जाता है। यही प्रक्रिया क्या कहलाती है बच्चों, यही इसी प्रक्रम को हम पाचन कहते हैं। बच्चों, पाचन की क्रिया कब होगी, जब हमने भोजन का अंतर्ग्रहण किया है। तो बच्चों, जो खाद्य अंतर्ग्रहण की विधियां होती है ये अलग-अलग जंतुओं में भिन्न-भिन्न होती है। जैसे कि बच्चों हम बात करें कि जो मधुमक्खी या मरमर पक्षी, यानी कि इसे क्या कहते हैं हम, हमिंग बर्ड भी कहते हैं, यह पौधों का मकरंद चूसते हैं, पौधों का जो रस होता है उसको चूसते हैं। यानी कि इनमें खाद्य अंतर्ग्रहण की विधि कैसी है बच्चों, चूषण की होती है। इसके अलावा हम बात करें मानव और अन्य जंतुओं की, तो इनमें जो शिशु होते हैं ये क्या करते हैं, माँ का दूध पीते हैं। जबकि बच्चों जो अजगर जैसे कुछ सर्प होते हैं वो क्या करते हैं, अपने शिकार को सीधे ही निगल जाते हैं, यानी कि इनको चबाते नहीं है, डायरेक्ट क्या करते हैं, निगल जाते हैं। और बच्चों जो जलीय प्राणी होते हैं ये क्या करते हैं, अपने आसपास पानी में तैरते हुए जो खाद्य कण है उनको छान कर उनका भक्षण करते हैं। बच्चों स्टार फिश जो जीव है इसके अंदर खाद्य अंतर्ग्रहण की विधि बहुत ही रोचक होती है। ये स्टारफिश क्या करती है बच्चों, जो कैल्शियम कार्बोनेट के कठोर कवच वाले जो जंतु होते हैं उनको अपने आहार में शामिल करती है। अब जैसे ही ऐसा कोई जंतु इसके पास में आता है तो क्या होता है, यह अपने मुख से अपने आमाशय को बाहर निकाल लेती है और इस जंतु के कोमल भागों को खा लेती है। और क्या होगा बच्चों, ये जो आमाशय है वापस से शरीर में चला जाता है और इसके अंदर जो है इस आहार का धीरे-धीरे पाचन होता है। इस तरह की बच्चों स्टारफिश होती है तारे की आकृति की। तो क्या करेगी ये, जब भी कोई शिकार इसके पास में आएगा आमाशय से क्या करती है, इस शिकार को खा लेती है और उसके बाद में क्या होगा, आमाशय वापस से शरीर में चला जाता है और उसी के अंदर इस आहार का पाचन होता है। चलिए बच्चों आगे हम बात करते हैं कि मनुष्य के अंदर पाचन की प्रक्रिया किस प्रकार से होती है। तो बच्चों आप सभी जानते हैं कि हम अपने भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा करते हैं, अपने मुख के द्वारा करते हैं। और उसके बाद में क्या करते हैं, जब हमने भोजन का अंतर्ग्रहण कर लिया है तो उस भोजन का पाचन होगा और उस पाचन के बाद में हमें उससे ऊर्जा प्राप्त होती है। तो बच्चों यहाँ पर जो है भोजन का क्या हो रहा है, हम भोजन को अंतर्ग्रहण कर रहे हैं, पाचन कर रहे हैं और उससे ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं। और बच्चों, जो अपचित भोजन है ये हमारे शरीर से मल के रूप में निष्कासित कर दिया जाता है। बच्चों, जब भी हमने भोजन खाया तो क्या होगा, यह भोजन एक सतत नली से गुजरता है और ये नली जो होती है मुख गुहा से प्रारंभ होकर किस पर समाप्त होती है, गुदा पर समाप्त होती है। बच्चों, आगे हम इस आहार नाल के अलग-अलग भागों के बारे में बात करेंगे। एक बार हम संक्षेप में इसके सभी भागों को देख लेते हैं और फिर एक-एक करके हम विस्तार से इनके ऊपर चर्चा करेंगे। तो बच्चों, ये जो नली है इसे हम अलग-अलग भागों में बांट सकते हैं। तो सबसे पहला भाग क्या है इसका, मुख गुहिका। मुख गुहिका आगे किसमें खुलेगी बच्चों, ग्रास नली या ग्रसिका में। और ये ग्रसिका आगे जाकर इस आमाशय में खुलती है। बच्चों, आमाशय क्या है, एक थैली नुमा संरचना होती है जो आगे जाकर किसमें खुलती है, क्षुद्रांत यानी कि छोटी आंत में खुलती है। और क्षुद्रांत आगे जाकर किसमें खुलेगा, बृहदांत्र यानी कि बड़ी आंत में। बच्चों, जो बृहदांत्र का आगे वाला सिरा है वो किसमें खुलेगा, मलाशय में जाकर खुलता है और ये मलाशय आगे जाकर गुदा में खुलता है। तो बच्चों, ये सभी भाग मिलकर क्या करते हैं, हमारी आहार नाल यानी कि पाचन नली का निर्माण करते हैं। इन भागों के अलावा बच्चों कुछ पाचक ग्रंथियां भी होती है जो हमारी इस आहार नाल से जुड़ी होती है। कौन कौन सी बच्चों, लार ग्रंथि, यकृत, अग्नाशय आदि भी क्या होती है, हमारी आहार नाल से संबद्ध होती है। और ये पाचक ग्रंथियां पाचक रसों का स्रावण करती है जो कि भोजन के पाचन में सहायता करते हैं। तो इस तरह से बच्चों हमारी जो आहार नाल है और ये पाचक ग्रंथियां हैं ये मिलकर हमारे पाचन तंत्र का निर्माण करते हैं। चित्र में समझते हैं बच्चों, इस तरह का हमारा जो है वो पाचन तंत्र होता है। तो सबसे पहले ये जो नली है आहार नाल कहाँ से शुरू हुई बच्चों, मुख गुहिका से प्रारंभ होती है और इसके आगे जो है ये ग्रसिका में खुलती है। ग्रसिका आगे जाकर इस आमाशय या थैलेनुमा संरचना में खुलती है। और ये जो आमाशय है बच्चों ये कहाँ खुलेगा, हमारे क्षुद्रांत के अंदर यानी कि छोटी आंत में। और छोटी आंत से आगे कहाँ खुलती है ये, बृहदांत्र यानी कि बड़ी आंत में खुलता है। ये क्या है बच्चों, ये जो है ये बृहदांत्र है और बृहदांत्र आगे जाकर मलाशय में और मलाशय आगे जाकर गुदा में खुलता है। तो इस तरह का मनुष्य का पाचन तंत्र होता है। चलिए अब एक एक करके हम इसको समझते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो आहार नाल का भाग है क्या है बच्चों, मुख एवं मुख गुहिका। तो बच्चों आहार को जब हम शरीर के अंदर ले रहे हैं तो किसके द्वारा लेते हैं, इस मुख और मुख गुहिका के द्वारा। और बच्चों यही प्रक्रिया क्या कहलाती है, यही प्रक्रिया अंतर्ग्रहण कहलाती है। यानी कि क्या कर रहे हैं हम, भोजन को अपने शरीर के अंदर ले रहे हैं। अब जब हमने भोजन को अंदर ले लिया है तो क्या होगा, यहाँ पर हम दांतों के द्वारा इस भोजन को चबाएंगे, यानी कि दांतों की सहायता से क्या करते हैं, भोजन को चबाते हैं। छोटे-छोटे टुकड़ों में हम इसे पीस देते हैं। बच्चों हमारे मुख गुहा के अंदर जो दांत होते हैं ये अलग-अलग प्रकार के होते हैं और उनके कार्य भी अलग-अलग होते हैं। तो देखते हैं बच्चों हमारे अंदर कौन कौन से दांत हैं। तो चार प्रकार के दांत जो है वो मनुष्य में पाए जाते हैं। सबसे पहला है बच्चों कृंतक दांत, दूसरा है रदनक, तीसरा है अग्रचवर्णक और चौथा है चवर्णक। बच्चों यहाँ पर ये जो है ऊपरी जबड़े का चित्र है, तो हम चित्र में देख सकते हैं कि जो आगे के चार दांत है ये कौन से हैं बच्चों? कृंतक है। उसके बाद में दोनों और एक एक दांत जो है वो कौन से हैं? रदनक दांत। और उसके पीछे की तरफ जो है बच्चों दो दो जो दांत हैं, दो इधर और दो इधर, ये कौन से बच्चों? अग्र चवर्णक। और सबसे पीछे वाले जो दांत हैं तीन तीन, वो हैं चवर्णक दांत। तो बच्चों ये जो दांत हैं ये अलग अलग आकृति के होते हैं, इसी के साथ साथ इनके कार्य भी भिन्न भिन्न होते हैं। तो इसको समझते हैं हम। सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों कृंतक दांत की। तो ऊपरी जबड़े में और निचले निचले जबड़े में कितने होंगे? ये चार चार दांत होते हैं, यानी कि कुल कितने दांत हो गए? आठ दांत हो गए। ये जो दांत होते हैं बच्चों बहुत ही धारदार होते हैं, इनका कार्य क्या होता है? भोजन को काटने का। दूसरे होते हैं बच्चों रदनक दांत। ये ऊपरी और निचले दोनों जबड़ों में कितने होते हैं? दो दो होते हैं, यानी कि कुल कितने दांत हो गए? चार रदनक दांत हो गए। और ये बहुत ही नुकीले दांत होते हैं, इनका कार्य क्या होता है? भोजन को चीरना और फाड़ना। बच्चों जो मांसाहारी जंतु होते हैं उनको भोजन को चीरने और फाड़ने की आवश्यकता अधिक होती है, इसलिए उनके अंदर ये जो रदनक दांत होते हैं ये बहुत ही अधिक विकसित होते हैं। नेक्स्ट है बच्चों अग्र चवर्णक। ये ऊपरी जबड़े में और निचले जबड़े में दोनों में कितने होंगे? चार चार होंगे, यानी कि कुल कितने हो जाएंगे बच्चों? आठ हो जाएंगे। और इनकी आकृति कैसी होती है? खुरदरी होती है। इनका कार्य क्या होगा? भोजन को चबाना। आगे बात करें बच्चों हम चवर्णक दांतों की, तो ये कुल कितने होते हैं बच्चों? बारह होते हैं, छह ऊपरी जबड़े में और छह निचले जबड़े में। इनकी आकृति कैसी होगी? ये भी खुरदरे होते हैं, उनका कार्य भी क्या होता है? भोजन को चबाने का। तो इस तरह से बच्चों सोलह दांत जो हैं वो ऊपरी जबड़े में और सोलह दांत निचले जबड़े में होते हैं। तो कुल कितने दांत होते हैं मनुष्य में? बत्तीस दांत उपस्थित होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। आगे हम बात कर रहे हैं दूध के दांत और स्थायी दांत के। बच्चों आप सभी ने देखा होगा जो छोटे बच्चे होते हैं एक दो साल के, उनमें नए दांत शुरू आना शुरू होते हैं और धीरे धीरे क्या होगा, जब वो छः सात साल के होते हैं तो वो दांत टूटना प्रारंभ कर देते हैं और उसके बाद में उनके दोबारा से नए दांत आना प्रारंभ होते हैं। तो बच्चों शुरुआत में जो दांत आते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? दूध के दांत कहते हैं। तो बच्चों हमारे दांतों का जो प्रथम सेट होता है वो कब निकलता है? शैशव काल में निकलता है और लगभग आठ वर्ष की आयु तक ये सभी दांत गिर जाते हैं। इन्हें क्या कहते हैं बच्चों? हम दूध के दांत कहते हैं। और फिर क्या होगा, इन दांतों के स्थान पर दूसरे दांत निकलते हैं जो क्या होते हैं, हमारे जीवन पर्यंत रहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं बच्चों? हम स्थायी दांत कहते हैं। तो ये स्थायी दांत कितने होते हैं बच्चों? बत्तीस होते हैं। बच्चों कभी कभी क्या होता है कि जब हम भोजन को खाते हैं उसके बाद में हमने अपने दांतों को ठीक से साफ नहीं किया तो क्या हो जाता है बच्चों? दंत क्षय हो जाता है। क्यों होता है बच्चों? क्योंकि हमारे मुख में कुछ जीवाणु पाए जाते हैं जिनसे सामान्यतः हमें कोई हानि नहीं होती है। लेकिन बच्चों जब कभी भी हम चॉकलेट, ठंडे पेय, चीनी युक्त मिठाइयाँ या भोजन खाते हैं उसके बाद में अपने दांतों को ठीक से साफ नहीं करते हैं तो क्या होता है कि हमारे मुख गुहा में हानिकारक जो जीवाणु जो हैं वो वृद्धि करने लगते हैं। और क्या करेंगे, दांतों के बीच में जो भोजन हमारा फंसा हुआ है उसकी शर्करा का विघटन करके किसका निर्माण कर लेते हैं, अम्ल का निर्माण कर लेते हैं। और ये अम्ल क्या करता है, हमारे दांतों को नुकसान पहुंचाता है। यानी कि क्या होता है, दंत क्षय हमारे दांतों का होने लगता है। दांत जो होते हैं वो हमारे जल्दी गिरने लगते हैं, खराब होने लगते हैं, मसूड़े खराब हो जाते हैं। तो बच्चों, इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए कि हमें जो है दिन में प्रतिदिन कम से कम दो बार ब्रश करना चाहिए। जब हम खाना खा रहे हैं उसके बाद में हमें अच्छे से जो है मुंह को कुल्ला करके साफ कर लेना चाहिए। और इसके अलावा बच्चों, हमें मुंह के अंदर कोई भी गंदी उंगली या बिना धुली हुई कोई भी वस्तु नहीं डालनी चाहिए। तो यदि हम इन बातों का ध्यान रखेंगे तो हमारे दांत जो हैं वो लंबे समय तक स्वस्थ रह पाएंगे। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा ये भाग कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जो भी बातें की है वो आपने अच्छे से समझी होगी और अपनी कॉपी में नोट भी कर ली होगी। तो बच्चों, इस वीडियो पर आधारित मैं आपको दो प्रश्न दे रही हूँ जिनके उत्तर आपको अपनी कॉपी में नोट करने हैं। पहला प्रश्न है बच्चों कि अंतर्ग्रहण किसे कहते हैं और दूसरा प्रश्न है मनुष्य में दांत कितने प्रकार के होते हैं। इन दोनों प्रश्नों के उत्तर समझकर आपको अपनी कॉपी में नोट करने हैं। बच्चों, मिलेंगे हम अगले वीडियो में इन दोनों प्रश्नों के उत्तर के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में गणित विषय में परिमेय संख्याएं अध्याय से प्रश्नावली एक दशमलव एक के प्रश्न छः से ग्यारह।
हम पढ़ रहे हैं कक्षा आठ की गणित और हमने शुरू किया है अध्याय पहला, जिसका नाम है परिमेय संख्याएं। इससे पिछले वीडियोस में हम पढ़ चुके हैं प्रश्नावली एक पॉइंट एक के सवाल एक से पाँच तक। अब हम पढ़ते हैं आगे के सवाल, देखते हैं सवाल नंबर छः क्या दिया गया है। छः बटा तेरह को माइनस सात बटा सोलह के व्युत्क्रम से गुणा करिए। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि सात माइनस सात बटा सोलह का व्युत्क्रम क्या होता है। तो हल करते हैं, देखिए माइनस सात बटा सोलह का व्युत्क्रम, व्युत्क्रम मतलब क्या पढ़ा है हमने, गुणात्मक प्रतिलोम। गुणात्मक प्रतिलोम को ही क्या कहते हैं, व्युत्क्रम। उसमें क्या किया जाता है, परिमेय संख्या को उलट दिया जाता है, अंश हर बन जाता है और हर अंश बन जाता है, चिन्ह नहीं बदलता है। तो देखिए उल्टा करेंगे, सात बटा सोलह, सात अंश है तो अब सात बन जाएगा हर, और सोलह हर है वो बन जाएगा अंश, और चिन्ह नहीं बदलेगा, माइनस है तो माइनस ही रहेगा। अब कर सकते हैं जो प्रश्न में दिया है। तो प्रश्नानुसार क्या करना है, छः बटा तेरह को गुणा करना है इसके व्युत्क्रम से, तो ये क्या है? माइनस सोलह बटा सात। अंश का गुणा अंश में, हर का गुणा हर में। सोलह गुणा छः, सोलह छंग छन्नू, नाइन्टी सिक्स माइनस का तेरह सात इक्यानवे, नाइन्टी वन। तो उत्तर क्या आया? Minus ninety six upon ninety one. Clear हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सातवां। सातवां है, बताइए कौन से गुणधर्म, गुण की सहायता से आप एक बटा तीन गुणा छः गुणा चार बटा तीन को एक बटा तीन गुणा छः गुणा चार बटा तीन के रूप में अभिकलन करते हैं। क्या किया है? ये ब्रैकेट पहले यहाँ लगा हुआ था, अब कहाँ लगा दिया है? यहाँ। पहले इन दोनों का गुणा किया था, तो अब पहले इस इन दोनों का गुणा करके इससे गुणा किया है। तो ये कौन से गुणधर्म में पड़ा था? साहचर्यता। कौन सा गुणधर्म है यहाँ? साहचर्यता। देख के बता सकते हैं, पढ़ा था नहीं है? ए गुणा बी गुणा सी बराबर किसके होता है? ए गुणा बी गुणा सी। गुणन की साहचर्यता, यही चीज है, ए गुणा बी गुणा सी, ए गुणा बी गुणा सी बराबर किसके होता है? ए गुणा बी, ए गुणा बी गुणा सी। समझ में आया? नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर आठवां। क्या दिया गया है? माइनस एक सही एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ है, क्यों अथवा क्यों नहीं? आपको पूछा है कि क्या माइनस एक सही एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ है क्या? तो कैसे देखेंगे? देखिए, सबसे पहले ये कौन सा भिन्न दिया है? मिश्र भिन्न। ये पिछली कक्षाओं में आप पढ़ चुके हैं, मिश्र भिन्न को सरल भिन्न में बदलना कैसे? देखिए, माइनस एक सही एक बटा आठ मिश्र भिन्न दिया है, इसको बदलना है सरल भिन्न में। तो क्या करते हैं? हर का गुणा करते हैं यहाँ इससे, और फिर जो गुणा करने पे प्राप्त होता है उसमें जोड़ देते हैं ये। तो क्या प्राप्त होगा? देखो, आठ गुणा एक क्या हो गया? आठ, उसके अंदर जोड़ा अंश मतलब एक, आठ प्लस एक नौ, क्या प्राप्त हो गया? नौ। और हर वही रखते हैं, तो आठ प्लस एक तो नौ, नौ बटा आठ, और चिन्ह वही रखेंगे, माइनस है तो माइनस। तो अपने पास क्या परिमेय संख्या प्राप्त हुई? माइनस नौ बटा आठ। ठीक है, अब देखिए इससे गुणा करने पर क्या मिलना चाहिए? अगर ये इसका गुणात्मक प्रतिलोम है तो हमें इन दोनों का गुणा करने पर क्या मिलना चाहिए? गुणात्मक तत्समक, जो क्या होता है? एक। पढ़ा था ना, ए बटा बी गुणा सी बटा डी बराबर एक आना चाहिए। तब क्या कहते हैं? सी बटा डी ए बटा बी का गुणात्मक प्रतिलोम है। तो वही प्रॉपर्टी यहाँ लगाएंगे, इसको मिटाते हैं। देखिए ये मिश्र भिन्न को सरल भिन्न में बदला तो प्राप्त हुआ माइनस नौ बटा आठ। अब अपन को दिया है गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ है क्या। अब क्या कर रहे हैं, अब अपन इन दोनों का गुणा कर रहे हैं, माइनस नौ बटा आठ गुणा आठ बटा नौ। इन दोनों का गुणा करने पे क्या आना चाहिए? गुणात्मक तत्समक, जो कि होता है एक। देखिए आ रहा है आठ से आठ कटा, नौ से नौ कटा, ऊपर कुछ नहीं है मतलब एक एक, तो प्राप्त क्या हुआ? माइनस एक बटा एक या माइनस एक, जो कि गुणात्मक तत्समक नहीं है, जो कि नॉट इक्वल्स टू गुणात्मक तत्समक। किसके इक्वल होना चाहिए था? ये एक के इक्वल होना चाहिए था। यदि आठ बटा नौ माइनस नौ बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम होता तो इन दोनों का गुणा करने पर हमें एक गुणात्मक तत्समक प्राप्त होना था, पर ऐसा नहीं हुआ। अतः क्या कह सकते हैं, आठ बटा नौ माइनस एक सही एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम नहीं है। समझ में आया? ये जो पूछा था गुणात्मक प्रतिलोम है क्या, तो उत्तर क्या प्राप्त हुआ? आठ बटा नौ, ये वाला आठ बटा नौ दिए गए मिश्र भिन्न, जिसको हमने बाद में किसमें बदल दिया था, सरल भिन्न में, उस भिन्न का गुणात्मक प्रतिलोम नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। क्या तीन सही एक बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम पॉइंट तीन है? क्यों अथवा क्यों नहीं? देखिए इसको भी वैसे ही करेंगे, मिश्र भिन्न को किसमें बदलना पड़ेगा, सरल भिन्न में। देखिए तीन सही एक बटा तीन, बदलो, तीन का गुणा किया तीन में और फिर जोड़ दिया अंश, तीन गुणा तीन नौ, नौ प्लस एक दस, हर वही रहेगा, तो क्या प्राप्त हो गया, दस बटा तीन, परिमेय संख्या प्राप्त हो गई दस बटा तीन। अब क्या करना पड़ेगा, अब क्या पूछा है, इसका गुणात्मक प्रतिलोम पॉइंट तीन है क्या, तो इन दोनों का गुणा करेंगे अपन, क्या आएगा देखो, दस बटा तीन गुणा पॉइंट तीन, प्राप्त होना चाहिए एक। देखते हैं होता है क्या। देखिए पॉइंट हटाते हैं तो क्या आ जाता है, पॉइंट के बाद कितनी संख्या है, एक है, तो ये प्राप्त हो गया एक ज़ीरो लगाएंगे, एक लिख के एक ज़ीरो, पीछे तीस होता तो नीचे दो ज़ीरो लगाते हैं, ठीक है। या पीछे कोई अंक भी होता तो जितने पॉइंट के बाद जितने अंक होते हैं उतने नीचे ज़ीरो आते हैं। ये पॉइंट हटा दिया, देखो ये तीन से तीन कट गया, ये दस से दस कट गया, तो क्या प्राप्त हो गया, एक बटा एक या एक, जो किसके बराबर है, गुणात्मक तत्समक के बराबर प्राप्त हो गया, गुणात्मक तत्समक। मतलब क्या निष्कर्ष निकला, पॉइंट तीन तीन सही एक बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम है। आया समझ? नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दसवां क्या है, लिखिए ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। सोच सकते हैं ऐसी संख्या कौन सी, ऐसी परिमेय संख्या कौन सी होगी। देखिए हमने पढ़ा था ज़ीरो क्या है, एक परिमेय संख्या है, क्योंकि ज़ीरो को क्या लिख सकते हैं, ज़ीरो बटा एक। अब इसका व्युत्क्रम कीजिए, क्या आएगा, व्युत्क्रम में क्या करते हैं, अंश को हर में बदल देते हैं और हर को अंश में, तो ज़ीरो बटा एक किस में बदल जाएगा, एक बटा ज़ीरो। और किसी भी संख्या के हर में ज़ीरो आते ही वह क्या बन जाती है, अनंत, जो कि परिभाषित नहीं है और एक परिमेय संख्या प्राप्त नहीं हुई, परिमेय संख्या नहीं है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, ज़ीरो ऐसी संख्या है जिसका व्युत्क्रम नहीं होता है। तो ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है तो वो क्या है, ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, परिमेय संख्याएं जो अपने व्युत्क्रम के समान हैं। ऐसी परिमेय संख्याएं बतानी है जो अपने व्युत्क्रम के समान हैं। देखिए कैसे सोचते हैं। देखो वन एक परिमेय संख्या है क्योंकि एक को क्या लिख सकते हैं, एक बटा एक। व्युत्क्रम करेंगे तो अंश हर में और हर अंश में बदलेगा, पर इसके अंश और हर दोनों ही क्या है, बराबर हैं, तो ये क्या आ जाएगा वापस, एक बटा एक। इसी प्रकार देखिए माइनस एक, माइनस एक बटे में कुछ नहीं है तो क्या लिख सकते हैं, एक। इसका व्युत्क्रम किया तो क्या आ जाएगा, व्युत्क्रम करने पर ये अंश हर में बदल गया और हर हर को लिख दिया अंश में, अंश को लिख दिया हर में। अब माइनस ऊपर लगाओ या नीचे लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो एक बटा माइनस एक को भी क्या लिख सकते हो आप, माइनस एक बटा एक।
तो इसका व्युत्क्रम माइनस एक बटा एक का व्युत्क्रम भी क्या प्राप्त हो रहा है? माइनस एक बटा एक या माइनस एक का व्युत्क्रम भी क्या प्राप्त हो रहा है? माइनस एक। तो क्या कहा जा सकता है? एक और माइनस एक। ऐसी दो परिमेय संख्याएँ हैं जो अपने व्युत्क्रम के समान है। क्लियर? तीसरा देखिए, परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान है, जो अपने ऋणात्मक के समान है, ऐसी परिमेय संख्या कौन सी हो सकती है? एक ही हो सकती है, वो है ज़ीरो। कैसे? ज़ीरो है, ज़ीरो का ऋणात्मक क्या होगा? माइनस ज़ीरो। पर माइनस ज़ीरो का कोई मतलब नहीं होता है, वो ज़ीरो ही होता है। तो ज़ीरो ही एक ऐसी संख्या है जो अपने ऋणात्मक के समान है। एक लेंगे तो एक का ऋणात्मक होता है माइनस एक, जो समान नहीं है। ऐसे ही माइनस एक लेंगे तो उसका ऋणात्मक होगा प्लस एक, जो भी समान नहीं है। अतः सिर्फ एक ही ऐसी संख्या है जो अपने ऋणात्मक के समान है, वो है ज़ीरो। क्लियर हुआ? अब करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारहवा। क्या है? रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला दिया गया है शून्य का व्युत्क्रम। शून्य, शून्य मतलब ज़ीरो, ज़ीरो को क्या लिख सकते हैं? ज़ीरो बटा एक। इसका व्युत्क्रम करेंगे तो क्या आ जाएगा? एक बटा ज़ीरो। किसी भी संख्या के हर में शून्य आते ही वह क्या बन जाता है? अनंत, और जो कि परिभाषित नहीं है। तो यहाँ क्या लिख देंगे? परिभाषित नहीं है। क्लियर? दूसरा प्रश्न, संख्याएँ डैश तथा डैश स्वयं के व्युत्क्रम है। अभी प्रश्न संख्या दस में देखा है एक और माइनस एक स्वयं के व्युत्क्रम होते हैं। तो यहाँ क्या आ जाएगा? एक तथा माइनस एक। क्लियर? कैसे देख लीजिए, ये एक, एक के नीचे कुछ नहीं है तो लिख सकते हैं एक बटा एक। इसका व्युत्क्रम करेंगे तो फिर वापस क्या आ जाएगा? एक बटा एक। इसी प्रकार माइनस एक, माइनस एक बटा एक लिख सकते हैं। इसका व्युत्क्रम करेंगे तो क्या आ जाएगा? वापस से माइनस एक बटा एक। मतलब क्या हो गया? एक और माइनस एक स्वयं के व्युत्क्रम है। तीसरा देखिए, माइनस पाँच का व्युत्क्रम, माइनस पाँच के बटे में एक लिख सकते हैं, तो इसका व्युत्क्रम करेंगे मतलब उल्टा करना है तो क्या आ जाएगा? माइनस एक बटा पाँच। क्लियर? चौथा देखिए, एक बटा x, x not equals to zero के का व्युत्क्रम है। एक बटा एक्स है, उल्टा कर देंगे तो एक्स बटा एक हो जाएगा, और एक्स बटा एक मतलब एक्स, तो यहाँ क्या लिख देंगे? एक बटा एक्स का व्युत्क्रम एक्स है। देखिए नेक्स्ट, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा परिमेय संख्या होता है। संवृत गुणधर्म पढ़ा था ना परिमेय संख्याओं का, तो क्या हो जाएगा? दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या ही प्राप्त होगी। देखिए नेक्स्ट, किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम। किसी भी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम करने पे वो संख्या उल्टी हो जाती है, उलट जाती है, अंश हर बन जाता है और हर अंश बन जाता है, पर उसका चिन्ह नहीं बदलता। यदि वह धनात्मक है तो धनात्मक रहेगी, ऋणात्मक है तो ऋणात्मक रहेगी। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ, वापस हमें कौन सी संख्या मिलेगी, धनात्मक संख्या ही, धनात्मक परिमेय संख्या ही प्राप्त होगी। क्लियर हुआ? उम्मीद करती हूँ ये सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं प्रश्नावली 1.2 के सवालों के साथ। तब तक जुड़े रहिए। धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी प्रश्नावली एक दशमलव एक, प्रश्न संख्या एक व दो, कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन तंत्र भाग एक व कक्षा आठ में गणित विषय में परिमेय संख्याएँ अध्याय से प्रश्नावली एक दशमलव एक के प्रश्न छः से ग्यारह।
प्यारे बच्चों, पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी मस्ती भी होनी चाहिए, इसलिए शिक्षा दर्शन आपके लिए हर शनिवार लेकर आए हैं नो बैग डे। यहाँ आप करियर से संबंधित जानकारी, क्राफ्ट, कला, पपेट शो, जीवन कौशल व मनोरंजक कहानियां सुनेंगे। नई जानकारियों का लाभ व ढेर सारा मनोरंजन नो बैग डे के साथ देखना ना भूलें शिक्षा दर्शन। बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.